आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे का चटपटा कुरकुरा नाश्ता। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप घर में रखे चीज़ों से आसानी से बना सकते हैं। ये नाश्ता कम चीज़ों में जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। इसे आप सुबह शाम के नाश्ते में जब आपका मन कहे तो बनाकर खा सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा लिया है। ये वही गेहूं का आटा है जिस आटे से हम रोटी बनाते हैं। पहले हम आटे में डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे। इससे नाश्ते में काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है। मोयम के लिए हम इसमें दो छोटी चम्मच तेल डालेंगे। इससे क्या होगा, नाश्ता जो है खस्ता कुरकुरा बनेगा। सारे चीज़ों को पहले आटे में अच्छे से मिला लेते हैं, तब इसमें हम पानी डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाएंगे। बहुत टाइट डो हम नहीं लगाएंगे। जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह मुलायम इसको भी गूँथेंगे। तो थोड़े-थोड़े पानी डालकर आटे को हम लपेट लेते हैं। आटा हमने इस तरह से इतना मुलायम लगा लिया है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढककर साइड में रखेंगे, जिससे आटा फूल जाए। तब तक इसके लिए हम आलू तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने एक बर्तन में दो उबला आलू मैश करके लिया है। आलू में हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। पहले हम प्याज को डालेंगे, इसके बाद दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर, आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब सारे चीज़ों को हम आलू में हाथ से मिला लेते हैं। अब इसमें हम और कुछ नहीं डालेंगे, बस सारे चीज़ों को इसी तरह मिला लेते हैं। इसमें जो आलू के बड़े-बड़े ढोके हैं उसे हम फोड़ते हुए मिलाएंगे, जिससे नमक मसाला अच्छी तरह मिल जाए। आप चाहें तो आलू को मैसर से मैश करके ले सकते हैं या फिर कद्दूकस करके ले सकते हैं। सारे चीज़ों को मिलाकर आलू को हमने अच्छे से तैयार कर लिया है। आलू का मिश्रण तैयार है। अब इसे हम साइड में रखेंगे। अब हम मैदे का घोल बनाएंगे। इस बर्तन में हम दो छोटी चम्मच मैदा डालेंगे। अब इसी में एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे, आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका घोल बना लेते हैं। बहुत गाढ़ा घोल हम नहीं बनाएंगे, पतला घोल बनाएंगे, लेकिन इसको हम अच्छी तरह मिलाएंगे जिससे मैदे का लम्स न रहे। इतना पतला घोल हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे। चलते हैं आटे की तरफ। लगभग 10 मिनट के बाद आटा अच्छी तरह से फूल कर सेट हो गया है। अब इसे हम मसल कर चिकना करेंगे। अब इसमें से एक बड़े साइज का लोई निकालेंगे। लोई हम बड़ा बनाएंगे क्योंकि बड़े साइज का हम रोटी बेलेंगे, तो इतने बड़े साइज का लोई हम लेंगे और इसे मसलते हुए चपटा करेंगे।
लोई को चपटा करने के बाद अब इसे हम सूखे आटे में लपेटेंगे, जिससे बेलते समय बेलन में चिपके ना। अब इसका हम पतले और बड़े साइज़ के रोटी बेलेंगे। बहुत मोटा हम नहीं बेलेंगे, जितना पतला हम रोटी बेलते हैं उसी तरह इसको बेलेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह का रोटी हमने बेल लिया है। इसको हमने इतना पतला बेला है। अब इसके ऊपर हम आलू लगाएंगे। तो जितना बड़ा रोटी है पूरे रोटी बराबर आलू को फैलाकर हम लगा देते हैं। इस तरह से हम चम्मच से दाबते हुए लगाएंगे, जिससे रोटी में आलू चिपक जाए। आलू लगाने के बाद अब इसको हम मोड़ेंगे। तो पहले इस तरह से आधा मोड़ लेते हैं, फिर इसे उठाकर एक बार मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद इसे हम चिपका देते हैं। वैसे तो आप गेहूं के आटे से बना नाश्ता बहुत खाए होंगे, लेकिन ये वाला नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनता है। ये नाश्ता बहुत कुरकुरा बनता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है, कम समय में जल्दी से बन जाता है। इसको बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो घर में रखे सामग्री हैं उसी से यह नाश्ता बन जाएगा। अब इसे हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। तो पहले इसके किनारे वाला हिस्सा काट कर निकाल देते हैं, फिर इसके बाद इसको हम इतने बड़े-बड़े पीस में काट लेते हैं। आप अपने हिसाब से इसे जैसे चाहें छोटे बड़े पीस में काट सकते हैं। इस तरह का पूरा नाश्ता हमने बना लिया है। काटने के बाद आप देख सकते हैं इसके अंदर आलू कितना बढ़िया लग रहा है। इसी तरह जो आलू और आटा बचा है उसका भी हम नाश्ता बनाएंगे। पूरे नाश्ते को हमने बना लिया है। एक कप गेहूं के आटे में इतना सारा नाश्ता हमने बनाया है। अब इसे हम तेल में तलेंगे। तो यहाँ पर हमने जो मैदे का घोल बनाया है, पहले इसी घोल में नाश्ते को हम डिप करेंगे, फिर इसके बाद घोल से निकाल कर तेल में डालेंगे। घोल में डिप करने से क्या होगा, जो बगल बगल आलू दिख रहा है वो तेल में निकलेंगे नहीं और इससे नाश्ता कुरकुरा भी बनेगा। तो चलिए अब इसे हम तेल में तल लेते हैं। नाश्ता तलने के लिए तेल अच्छे से गर्म है, तो एक एक नाश्ता उठाकर हम तेल में डालेंगे। पहले मैदे के घोल में डिप करेंगे, फिर तेल में डालते जाएंगे। पैन बड़ा है तो एक बार में पूरा नाश्ता आसानी से आ जाएगा। तो जितना नाश्ता हमने बनाया है पूरे नाश्ते को डालकर तल लेते हैं। इसे तुरंत पलटेंगे नहीं, पहले एक तरफ से फ्राई होने देते हैं। अब एक तरफ से यह नाश्ता फ्राई हो गया है तो इसको हम धीरे-धीरे पलट देते हैं। इसे हम दोनों तरफ सुनहरे रंग में होने तक तलेंगे। गैस को हमने मीडियम में रखा है, इसे हम मीडियम आंच पर तलेंगे जिससे अंदर तक फ्राई हो जाए। बार-बार इसे पलटने की जरूरत नहीं है, एक तरफ ये फ्राई हो जाए तो दूसरी तरफ पलट कर फ्राई करें। अब ये नाश्ता दोनों तरफ से फ्राई हो गया है तो इसे हम तेल से निकाल लेते हैं।
पूरे नाश्ते को हमने तल लिया है। अब गैस को हम बंद करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्राई करने के बाद नाश्ता कितना बढ़िया लग रहा है। ऊपर से बहुत कुरकुरे बने हैं। अब इसको हम तोड़कर दिखाते हैं। तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं आलू इसके अंदर पूरी तरह से भरे हैं। आप इसे चाहें तो चटनी के साथ खाएं या फिर बिना चटनी के भी खा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर चटपटे आलू भरे हैं। आप इस तरह से गेहूं के आटे का नाश्ता घर पर ज़रूर बनाकर ट्राई करें। इसे घर में सभी बहुत पसंद करेंगे।